C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है, कक्षा 6 की भुगोल की पाठ्थे पुस्तक, प्रिथ्वी हमारा आवास, प्रस्तुत है इस पुस्तक का पाठ एक, सौर मंडल में प्रिथ्वी, प्रिष्ठ एक से प्रिष्ठ नौ तक, तो आईए अब सुनते हैं पाठ, सौर म प्रिष्ठ एक सौर्यास्त के बाद आकाश को देखना कितना अच्छा लगता है, आस्मान में पहले एक या दो चमकते बिंदो ही दिखते हैं, लेकिन बाद में इनकी संख्या बढ़ती जाती है, आप उनकी गड़ना नहीं कर सकते, संपूर्ण आकाश छोटी-छोटी चमक दार वस्तूओं से भर जाता है, जिन में से कुछ चमकीले होते हैं, एवं कुछ धुंदले, ऐसा प्रतीत होता है, मानो आकाश में हीरे जड़े हूं, इन में से कुछ टिम्टिमाते प्रतीत होते हैं, लेकिन अगर आप उनको ध्यान से देखेंगे, तो आप पाएंगे कि इन में से कुछ की टिम्टिमाहट अन्य से अलग है, ये बिना किसी टिम्टिमाहट के चंद्रमा के समान चमकते हैं, इन चमकीली वस्तूओं के साथ आप लगभग प्रते दिन चंद्रमा को भी देखते हैं, ये अलग-अलग समय पर अलग आकार तथा अलग स्थितियों में दिखाई पड़ता है। क्या आपको इस बात पर आश्चरे नहीं होता है कि हम दिन के समय चंद्रमा एवम इन सभी छोटी चमकीली वस्तूओं को क्यों नहीं देख पाते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि सूर्य के अत्यधिक तेज प्रकाश के कारण रात के समय चमकने वाली वस्तूओं को हम दिन में नहीं देख पाते हैं। सूर्य, चंद्रमा तथा वे सभी वस्तूओं जो रात के समय आस्मान में चमकती हैं खगोलिय पिंड कहलाती हैं। कुछ खगोलिय पिंड बड़े आकार वाले तथा गर्म होते हैं। ये गैसों से बने होते हैं। इनके पास अपनी उश्मा तथा प्रकाश होता है, जिसे वे बहुत बड़ी मात्रा में उत्सर्जित करते हैं। इन खगोलिय पिंडों को तारा कहते हैं। सूर्य भी एक तारा है। आओ कुछ करके सीखें। आपको आवशक्ता होगी एक टॉर्च, एक साधा कागस, पैंसिल तथा एक सूई, चरण एक। कागस के मध्य में टॉर्च को इस प्रकार रखें कि उसका काँच कागस से सटा रहे। अब टॉर्च के काँच के चारो ओर एक वृत्त खींचें। 3. कागस पर वृत्त के एक शेत्र में सूई से छोटे-छोटे छेद करें। 4. अब कागस के छिद्रित वृत्ती अभाग को काँच पर सामने की तरफ रखें। तथा टॉर्च के चारो ओर कागस को लपेट कर रबर बैंड लगा दें। 5. ध्यान रखें कि तॉर्च की स्विच कागस के बाहर रहे। 6. अंधेरे कमरे में एक साधी दिवार की ओर मुह करके इस तॉर्च को लेकर कुछ दूरी पर खड़े हो जाए। 7. दूसरी सभी बत्तियों को बुझा दें। अब टॉर्च की रोश्नी को दीवार पर डालें। आप दीवार पर प्रकाश के अनेक छोटे बिंदुओं को देखेंगे। बिल्कुल वैसे ही जैसे रात के समय आसमान में तारे चमकते हैं। 7. अब कमरे की सभी बत्तियों को जला दें। प्रकाश के सभी बिंदु लगभग अद्रिश्य हो जाएंगे। 8. आप इसकी तुलना उस अवस्था से कर सकते हैं। जब रात्री के समय आसमान में चमकने बाले तारे सूर्योदय के बाद अद्रिश्य हो जाते हैं। 9. प्रिश्ठ 2. रात के समय चमकते हुए अंगिनत तारे सूर्य के समान ही हैं। लेकिन हमसे बहुत अधिक दूर होने के कारण हम लोग उनकी उश्मा या प्रकाश को महसूस नहीं करते हैं। तथा वे अत्यन्त छोटे दिखाई पड़ते हैं। आपने अवश्य ध्यान दिया होगा कि कुछ दूरी से देखने पर सभी वस्तुएं छोटी दिखाई पड़ती हैं। अत्यधिक उंचाई पर उड़ रहा हवाई जहाज कितना छोटा दिखाई देता है। रात्री में आसमान की ओर देखते समय आप तारों के विभिन समूहों द्वारा बनाई गई विविध आकरितियों को देख सकते हैं। ये नक्षत्र मंडल कहलाते हैं। अर्सा मेजर या बिग बै इस प्रकार का एक नक्षत्र मंडल है। बहुत आसानी से पहचान में आने वाला नक्षत्र मंडल है सब्त रिशी, सब्त अर्थात साथ, रिशी अर्थात संत। यह साथ तारों का समूहों है, जो कि नक्षत्र मंडल अर्सा मेजर का भाग है। इस प्रिश्ठ पर एक चित्र दिखाया गया है, जिसमें सब्त रिशी एवम धिर्वतारी को दर्शाया गया है, और एक बालिका सब्त रिशी को देखते हुए धिर्वतारी को उत्तर दिशा में ढونडने का प्रयास कर रही है। अपने परिवार या पडोस में किसी बड़े व्यक्ति से कहिए कि वो आपको आसमान में और अधिक तारों, ग्रहों तथा नक्षत्र मंडलों को दिखाएं प्राचीन समय में लोग रात्री में दिशा का निर्धारन तारों की सहयता से करते थे उत्तरी तारा उत्तर दिशा को बताता है इसे ध्रुव तारा भी कहा जाता है यह आसमान में हमेशा एक ही स्थान पर रहता है हम सब्तरिशी की सहयता से ध्रुव तारी की स्थिती को जान सकते हैं चित्र एक दशमलव एक में आप देखेंगे कि यदि सबतरिशी मंडल के संकेतक तारों को आपस में मिलाते हुए एक कालपनिक रेखा खींची जाए एवम उसे आगे की ओर बढ़ाया जाए तो यह ध्रुफतारी की ओर इंगित करेगी कुछ खगोली अपिंडों में अपना प्रकाश एवम उश्मा नहीं होती है वेतारों के प्रकाश से प्रकाशित होते हैं ऐसे पिंड ग्रह कहलाते हैं ग्रह जिसे अंग्रेजी में प्लैनेट्स कहते हैं ग्रीक भाशा के प्लैनेटाई शब्द से बना है जिसका अर्थ होता है परिभ्रमक अर्थात चारों और घूमने वाले प्रिथ्वी जिस पर हम रहते हैं एक ग्रह है यहाँ अपना संपोरन प्रकाश एवं उश्मा सूर्य से प्राप्त करती है जो प्रिथ्वी के सबसे नस्दी का तारा है प्रिथ्वी को बहुत अधिक दोरी से जैसे चंद्रमा से देखने पर यहाँ चंद्रमा की तरह चमकती हुई प्रतीत होगी कुछ रोचक तथ्य ब्रिहसपती, शनी तथा यूरेनस के चारो ओर चल्ले है ये चल्ले विभिन्न पदार्थों के असंख्य छोटे छोटे पिंडों से बनी पट्टिया है प्रिथ्वी से इन चल्लों को शक्तिशाली दूरबीन की साहिता से देखा जा सकता है प्रिष्ठ तीन इस प्रिष्ठ पर हमारे सौर मंडल के विशे में बताया गया है ग्रहों को दर्शाता है साथ ही इस चित्र में क्षुद्र ग्रहों की पट्टी को भी दर्शाया गया है इसके अलावा इस चित्र में प्रती ग्रह की सूरी से दूरी और उसकी कक्षा को भी दर्शाया गया है इस चित्र में दूरी मिलियन किलोमेटर्स में दी गई है एक मिलियन में दस लाख किलोमेटर होते हैं इस चित्र में नीचे ग्रहों से संबंधित कुछ महत्वपूरण जानकारियां दी गई है जैसे सूर्य से पहला ग्रह है बुद्ध ग्रह सूर्य के चारो और एक परिक्रमन करने में इसे 88 दिन अपने अक्ष पर लगते हैं और इसका घूरणन उन 60 दिन का होता है इसी प्रकार दूसरा ग्रह है शुक्र सूर्य के चारो और एक परिक्रमन 255 दिन अपने अक्ष पर घूरणन 243 दिन सौर मंडल का तीसरा ग्रह है प्रित्वी सूरे के चारों ओर एक परिक्रमन तीन सौ पैसट दिन अपने अक्ष पर घोर्णन एक दिन चंद्रमा की संख्या एक सौर मंडल का चौधा ग्रह है मंगल सूरे के चारों ओर एक परिक्रमन छैसो सत्तासी दिन अपने अक्ष पर घूरणन एक दिन चंद्रमा की संख्या दो सूर्य के चारो और घूम रहे इन चारो ग्रहों को हमारे सौर मंडल के आंतरे ग्रह कहा जाता है ये सूर्य के बहुत नजदीक हैं और ये चटानों से बने हैं इसके बाद चित्र में सौर मंडल के पांचवे ग्रह ब्रिहस पती की स्थिती के बारे में बताया गया है सूर्य के चारो और एक परिक्रमन ग्यारह साल ग्यारह महीने अर्थात लगभग बारह साल अपने अक्ष पर घूरणन नौ घंटे चपन मिनट सौर मंडल का चठा ग्रह है शनी सूर्य के चारो और एक परिक्रमन 29 साल पांच महीने अपने अक्ष पर घूरणन 10 घंटे 40 मिनट सौर मंडल का साथ वा ग्रह है यूरेनस सूर्य के चारो और एक परिक्रमन 84 साल अपने अक्षपर घूरणन 17 घंटे 14 मिनट चंद्रमा की संख्या लगभग 27 सौर मंडल का आठवा ग्रह है नैप्च्यून सूर्य के चारों ओर एक परेक्रमन 164 साल अपने अक्षपर घूरणन 16 घंटे 7 मिनट चंद्रमा की संख्या 13 ब्रिहस्पती से लेकर नैप्च्यून तक सभी ग्रहों को ब्राह्य ग्रह कहा जाता है सूर्य से ये बहुत दूर है तथा बहुत बड़े आकार के हैं ये गैस और तरल पदार्थों से बने है प्रिष्ठ चार आस्मान में दिखने वाला चंद्रमा एक उप्ग्रह है यहां हमारी प्रिथ्वी का सहचर है तथा इसके चारो ओर चक्कर लगाता है हमारी प्रिथ्वी के समान साथ अन्य ग्रह हैं जो सूर्य से प्रकाश एवं उश्मा प्राप्त करते हैं उनमें से कुछ के पास अपने चंद्रमा भी हैं सूर्मंडल सूर्य आठ ग्रह उप ग्रह तथा कुछ अन्य खगूलिय पिंड जैसे क्शुद्र ग्रह एवं उलका पिंड मिलकर सूर्मंडल का निर्मान करते हैं उसे हम सूर परिवार का नाम देते हैं जिसका मुख्या सूर्य है सूर्य सूर्य सूर्मंडल के केंद्र में स्थित है यह बहुत बड़ा है एवं अत्यधिक गर्म गैसों से बना है इसका खिचाव बल इससे सूर्मंडल को बांधे रखता है सूर्य सौर मंडल के लिए प्रकाश एवं उश्मा का एक मात्र स्रोत है लेकिन हम इसकी अत्यधिक तेज उश्मा को महसूस नहीं करते हैं क्योंकि सबसे नस्दीक का तारा होने के बावजूद यहां हमसे बहुत दूर है सूर्य प्रिथ्वी से लगभग 15 करोड किलो मीटर दूर है ग्रह हमारे सौर मंडल में 8 ग्रह है सूर्य से दूरी के अनुसार वे हैं बुध, शुक्र, प्रिथ्वी, मंगल, ब्रिहस्पति, शनी, यूरेनस तथा नैप्चियून सूर्य से उनकी दूरी के अनुसार अंग्रेजी में ग्रहों के नाम याद रखने का आसान तरीका है इस वाक्य के पहले अक्षरों को आप याद रख सकते हैं जो की हमारे ग्रहों के क्रम में है सौर मंडल के सभी आठ ग्रह एक निश्चित पत पर सूरे का चकर लगाते हैं ये रास्ते दीरग वरित्ता कार में पहले हुए हैं ये कक्षा कहलाते हैं बुद्ध सूरे के सबसे नस्दीक है अपनी कक्षा में सूरे के चारों और एक चकर लगाने में इसे केवल 88 दिन लगते हैं शुक्र को प्रिथ्वी का जुडवा ग्रह माना जाता है क्योंकि इसका आकार एवं आकरिती लगभग प्रिथ्वी के ही समान है अभी तक प्लूटो भी एक ग्रह माना जाता था परंतु अंतराश्ट्रिय खगोलिय संगठन ने अपनी बैठक अगस्त 2006 में यह निरने लिया कि कुछ समय पहले खोजे गए अन्य खगोलिय पिंड 2003UB313 सिरस तथा प्लूटो भॉने ग्रह कहे जा सकते हैं क्या आप जानते हैं? पौरानिक रोमन कहानियों में सोल सूर्य देवता को कहा जाता है सौर शब्द का अर्थ है सूर्य से समबंधित इसी लिये सूर्य के परिवार को सौर मंडल यानी सोलर सिस्टम कहा जाता है सौर शब्द का उपियोग करते हुए और अधिक शब्दों को लिखें शब्द की उतपत्ती ऐसे बहुत से शब्द जिनका उप्योग हम एक भाशा में करते हैं, अक्सर वे दूसरी भाशाओं से लिये गए शब्द हो सकते हैं उदाहरण के लिए जियोग्रफी एक अंग्रेजी शब्द है, यह ग्रीक भाशा से लिया गया शब्द है, जिसका अर्थ है प्रिथ्वी का विवरण यहाँ दो ग्रीक शब्दों से मिलकर बना है, जिनमें G-E शब्द का अर्थ है प्रिथ्वी एवं ग्राफिया का अर्थ है लिखना आईए प्रिथ्वी के संबंध में और अधिक जाने जियो धन लौजी प्रिथ्वी का अधियन जियो धन मैट्री प्रिथ्वी का मापन जियो धन ओईड प्रिथ्वी के आकार के अनुरूप क्या आप जानते हैं? रात में आस्मान को देखकर मनुष्य हमेशा से मोहित हुआ है खगोली या पिंडों एवं उनकी गती के संबंध में अध्ययन करने वालों को खगोल शास्त्री कहते हैं आर्यभट प्राचीन भारत के प्रसिद्ध खगोल शास्त्री थे उन्होंने कहा था कि सभी ग्रह तथा चंद्रमा परावर्तित सूर्य प्रकाश के कारण चमकते हैं आज विश्व के सभी भागों में खगोल विद ब्रह्मांड के रहस्यों को खोजने में लगे हैं प्रिष्ठ पांच प्रिथ्वी सूर्य से दूरी के हिसाब से प्रिथ्वी तीसरा ग्रह है आकार में यहाँ पांच्वा सबसे बड़ा ग्रह है यहाँ ध्रुवों के पास थोड़ी चप्टी है यही कारण है कि इसके आकार को भू आभ कहा जाता है भू आभ का अर्थ है पृत्वी के समानाकार जीवन के लिए अनुकूल परिस्थितियां संभवतह केवल पृत्वी पर ही पाई जाती है पृत्वी ना तो अधिक कर्म है और ना ही अधिक ठंडी यहाँ पानी एवं वायू उपस्थित है जो हमारे जीवन के लिए आवश्चक है वायू में जीवन के लिए आवश्चक गैसें जैसे ऑक्सिजन मौजूद है इन्ही कारणों से पृत्वी सौर मंडल का सबसे अध्भुद ग्रह है अंतरिक्ष से देखने पर पृत्वी नीले रंग की दिखाई पड़ती है क्योंकि इसकी दो तिहाई सतह पानी से ढखी हुई है इसलिए इसे नीला ग्रह कहा जाता है चंद्रमा हमारी पृत्वी के पास केवल एक उप ग्रह है इसका व्यास पृत्वी के व्यास का केवल एक चौथाई है यह इतना बड़ा इसलिए प्रतीत होता है क्योंकि यह हमारे ग्रह से अन्य खगोलिय पिंडू की अपेक्षा नस्दीक है यह हम से लगभग 3,84,400 किलोमेटर दूर है अब आप पृत्वी से सूर्य एवं चंद्रमा की दूरियों की तुलना कर सकते हैं इस प्रिष्ठ पर एक चित्र दिया गया है इस चित्र में अंतरिक्ष से लिया गया चंद्रमा का चित्र दिखाया गया है इसी प्रिष्ठ पर एक और चित्र दिखाया गया है जिसमें मानव निर्मित उपग्रह के बारे में बताया गया है कि किस प्रकार रॉकेट का प्रक्षेपन किया जाता है तथा उसके बाद मानव निर्मित उपग्रह को अंतरिक्ष में छोड़ा जाता है तथा रॉकेट का बचा हुआ हिस्सा प्रित्वी पर वापस गिर जाता है इसके बाद छोड़े गए उपग्रह को उसकी कक्षा में प्रवेश कराने का द्रिश्य दिखाया गया है क्या आप जानते हैं? प्रकाश की गती लगभग 3 लाख किलोमिटर प्रती सेकंड है नील आमस्ट्रॉंग पहले व्यक्ति थे जिन्होंने 20 जुलाई 1979 को सबसे पहले चंद्रमा की सतह पर कदम रखा मालूम करू कि क्या कोई भारतिय चंद्रमा पर गया है? उपग्रह एक खगोलिय पिंड है जो ग्रहों के चारो ओर उसी प्रकार चकर लगाता है जिस प्रकार ग्रह सूर्य के चारो ओर चकर लगाते हैं मानव निर्मित उपग्रह एक क्रित्रिम पिंड है यह वैज्ञानिकों के द्वारा बनाया गया है जिसका उप्योग ब्रमहंड के बारे में जानकारी प्राप्त करनी एवं प्रित्वी पर संचार माध्यम के लिए किया जाता है इसे रॉकेट के द्वारा अंतरिक्ष में भिजा जाता है एवं प्रित्वी की कक्षा में स्थापित कर दिया जाता है अंतरिक्ष में उपस्थित कुछ भारतिय उपग्रह इनसेट, आई आरेस, एडूसेट इत्यादी हैं, प्रिष्ठ चे, चंद्रमा प्रिथ्वी का एक चकर लगभग 27 दिन में पूरा करता है, लगभग इतने ही समय में यहाँ अपने अक्ष पर एक चकर भी पूरा करता है, इसके परिणाम स्वरूप, प्रिथ्वी से हमें चंद चंद्रमा की परिस्थितियां जीवन के लिए अनुकूल नहीं है, इसकी सतह पर परवत, मैदान, एवं गड़े हैं, जो चंद्रमा की सतह पर चाया बनाते हैं, पूरणिमा के दिन चंद्रमा पर इनकी चाया को देखा जा सकता है, इस प्रिष्ठ पर एक प्रश्न दिया ग प्रिष्ठ पर इस संबंध में एक चित्र दिया गया है, जिसमें क्षुद्र ग्रह की एक तस्वीर दिखाई गई है, वैज्ञानिकों के अनुसार क्षुद्र ग्रह, ग्रह के ही भाग होते हैं, जो की बहुत वर्ष पहले विस्फोट के बाद ग्रहों से तूट कर अलग हो गए, उलका पिंड। सूर्य के चारों और चकर लगाने बाले पत्थरों के छोटे छोटे टुकणों को उलका पिंड कहते हैं, कभी कभी ये उलका पिंड प्रिथ्वी के इतने नस्दिक आ जाते हैं कि इनकी प्रवृत्ती प्रिथ्वी पर गिरने की होती है, इस प्रक्रिया के दौरान वायू के साथ घर्शन होने के कारण ये गर्म होकर जल जाते हैं, फलस्वरूप चमकदार प्रकाश उत्पन्न हो आपने तारों वाले खुले आकाश में एक ओर से दूसरी ओर तक फैली चौरी सफेद पटी की तरह एक चमकदार रास्ते को देखा है। यह लाखों तारों का समुह है। यह पटी आकाश गंगा यानि मिल की वे है। हमारा सौर मंडल इस आकाश कंगा का एक भाग है। प्राचीन भारत में इसकी कलपना आकाश में प्रकाश की एक बहती नदी से की गई थी। इस प्रकार इसका नाम आकाश कंगा पड़ा था। आकाश कंगा करोणों तारों, बादलों तथा गैसों की एक प्रनाली है। इस प्रकार की लाखों आकाश कंगाएं मिल कर ब्रह्महंड का निर्मान करती है। प्रिष्ठ साथ ब्रह्महंड की विशालता की कलपना करना अत्यधिक कठिन है। बैज्ञानिक अभी भी इसके बारे में अधिक से अधिक जानकारी एकत्र करनी में जुटे है। इसके आकार के संबंध में हमें कोई जानकारी नहीं है। लेकिन फिर भी हम जानते हैं कि हम स तभी इसी ब्रह्मांड का हिस्सा है। इस प्रिष्ठ पर एक चित्र दिया गया है, जिसमें कई सारे वृत्त खिंचे गये हैं। जिसमें सबसे बाहरी वृत्त पर ब्रह्मांड लिखा गया है। उसके अंदर के वृत्त पर आकाश गंगा लिखा गया है। उसके अंदर के वृत्त पर सौर मंडल लिखा गया है। उसके भी अंदर एक वृत्त है जिस पर पृत्वी लिखा गया है। और अंत में एक बालिका का चित्र बनाया गया है। इसी चित्र के बाई ओर लिखा गया है. क्या आप ब्रम्हंड के साथ अपना संबंध बता सकते हैं? आप पृत्वी पर हैं तथा पृत्वी सौर मंडल का एक भाग है. हमारा सौर मंडल आकाश कंगा अर्थात मिल की वे का एक भाग है जो ब्रम्हंड का हिस्सा है. ब्रम्हंड से जुड़े इस तथ्य पर विचार कीजी कि इसमें लाखों आकाश गंगाएं मौजूद है इस चित्र में आपका इस्थान कहां है? अभ्यास प्रश्न एक यहां दिये गए प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में दीजी पहला ग्रह और तारे में क्या अंतर है? दूसरा सौर मंडल से आप क्या समझते हैं? तीसरा सूर्य से उनकी दूरी के अनुसार सभी ग्रहों के नाम लिखें चौथा प्रिथ्वी को अद्भुद ग्रह क्यों कहा जाता है? पांचवा हम हमेशा चंद्रमा के एक ही भाग को क्यों देख पाते हैं? चठा ब्रम्हांड क्या है? प्रश्न दो सही उत्तर चिन्हित कीजिए पहला किस ग्रह को प्रिथ्वी के जुणवा ग्रह के नाम से जाना जाता है? का ब्रिहस्पती ख शनी गा शुक्र दूसरा सूर्य से तीसरा सबसे नजदी ग्रह कौन सा है? क शुक्र ख प्रिथ्वी ग बुद्ध प्रिष्ठ आठ तीसरा सभी ग्रह सूर्य के चारो ओर किस प्रकार के पथ पर चक्कर लगाते हैं? क वृत्य पथ पर ख आयता कार पथ पर ग देर्घ वृत्ता कार चौथा ध्रुफ तारे से किस दिशा का ज्यान होता है? क दक्षण ख उत्तर ग पूर्व पाँचवा क्षुद्र ग्रह किन कक्षाओं के बीच पाए जाते हैं? क शनी एवं ब्रिहस्पती ख ग प्रिथ्वी एवं मंगल प्रशन तीन खाली स्थान भरें पहला रिक्तिस्थान का एक सम्हूं जो विभिन्न प्रति रोपों का निर्मान करता है उसे रिक्तिस्थान कहते हैं दूसरा तारों की एक बहुत बढड़ी प्रणाली को रिक्तिस्थान कहा जाता है चौथा रिक्तिस्थान प्रिथ्वी के सबसे करीब है पाँचवा रिक्तिस्थान सूर्य से तीसरा सबसे नस्दीक ग्रह है चठा ग्रहों के पास अपनी रिक्तिस्थान तथा रिक्तिस्थान नहीं होती है आओ कुछ करें पहला, सौर मंडल का एक चाठ तयार करें दूसरा, छुटियों में एक तारा मंडल को जाकर देखें तथा वहां के अपने अनुभाव को कक्षा में बताएं तीसरा, प्रिथ्वी एवं सौर मंडल पर एक क्विस प्रतियोगिता का आयोजन करें आओ खेलें, पहला, हिंदी में सौर्य को सौरज भी कहा जाता है हमारे देश के विभिन भाशाओं में सौर्य के नामों का पता लगाएं अपने मित्र, शिक्षक या पडोसी की मदद लें दूसरा, आप मानव सौर मंडल का निर्मान करके मनुरंजन के लिए यहाँ खेल खेल सकते हैं प्रत्थम चरण आपकी कक्षा के सभी छात्र इसे खेल सकते हैं एक बड़ी हॉल में या खेल की मैदान पर एकत्र हो जाएं दूसरा चरण अब मैदान में आठ वृत्त खीचें जैसा की आगे चित्र में दिया गया है पांच मीटर लंबी रसी लेकर उस पर चौक या स्याही से प्रतेक आधे मीटर पर एक चिन्ह लगाएं केंद्र को चिन्हित करने के लिए वहां एक छोटी कील को रख दें अब केंद्र में खड़े होकर रसी के एक सिरे को पकड़ें प्रिष्ठ नौ अपने मित्र से कहें कि वो आधा मीटर वाले चिन्ह पर चौक एवं रसी को एक साथ पकड़ कर भूमी से लगा कर केंद्र के चारो और घुमें इस प्रकार आप एक वृत्त खींच लेते हैं जैसे कागस पर परकार एवं पैंसिल की मदद से खींचते हैं इसी प्रकार अन्य वृत्त भी बनाएं तीसरा चरण दस प्लेकार्ट तयार करें उनका नाम सूर्य, चंद्रमा, बुध, शुक्र, पृत्वी, मंगल, ब्रिहसपती, शनी, युरेनस, एवं नैप्चियून रखें चौथा चरण दस छात्रों को चुने, तथा नीचे चित्र के अनुसार खड़ा कर दें एवं प्रत्यक के हाथ में एक प्लेकार्ट दे दें यहां एक चित्र दर्शाया गया है जिसमें दस गोले खींचे गये है प्रत्यक गोले पर हरे ग्रह का नाम लिखा गया है तथा केंद्र में सूर्य का नाम लिखा गया है प्लेकार्ड वित्रण का क्रम सबसे लंबा सूर्य सबसे छोटा चंद्रमा बुद्ध, मंगल, शुक्र एवं पृत्वी लगभग समान लंबाई वाले नेप्च्यून, यूरेनस, शनी तथा ब्रिहस्पती पहले के चार ग्रहों से लंबे लेकिन सूर्य से छोटे अब सभी चात्रों को अपने अपने प्लेकार्ड पकड़ कर अपने स्थान पर खड़े रहने को कहें चंद्रमा वाले प्लेकार्ड पकड़े हुए चात्र को पृत्वी वाला प्लेकाट पकड़े चातर का हाथ पकड़े रहने को कहें अब आपका सौर मंडल तयार है अब पृत्वेक चातर को धीरे-धीरे वामा वर्थ बाईं ओर की दिशा में घुमने को कहें आपकी कक्षा यानि आपकी क्लास एक छोटे मानव निर्मित सौर मंडल में परिवर्तित हो गई है। अपनी कक्षा में घूमते समय आप अपने स्थान पर भी घूमिए। दक्षिना वर्त दिशा में घूमने वाले शुक्र एवं यूरेनस को छोड़ कर शेश सभी को वामा वर्त दिशा में घूमना चाहिए। इसी के साथ आठ पाठों की इस पुस्तक का पहला पाठ यहां समाप्त हुआ। वाचन संदीप भट निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति CIET NCERT नई दिल्ली भारत